चाहे छाए हो बादल काले, चाहे पाँव में पड़ जाए छाले।
नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, सावन महीने की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में यह महीना शिव भक्तों के लिए बेहद ही खास माना जाता है। कल ही सावन की पहली सोमवारी थी, जिसको लेकर के तमाम शिव भक्तों के बीच गजब का उत्साह देखने के लिए मिल रहा था। ऐसे में हम बात करेंगे purnia के सांसद Pappu Yadav की, जो कि एक अलग रंग में देखने के लिए मिले। जी आपको बता दें कि Pappu Yadav के कुछ वीडियो सामने आए हैं, जिसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि वे पूरी तरह से भोलेनाथ की भक्ति में लीन है। जी आपको बता दें कि इन वीडियोस को Pappu Yadav ने खुद ही सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए शेयर किया है, जिसमें साफ तौर पे देखा जा सकता है कि शिव की भक्ति में लीन होकर के Pappu Yadav गाना गा रहे हैं, तो वहीं कांवड़िया लेकर के भी चलते हुए वे देखे गए हैं। आप उन वीडियोस को अपने स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि किस तरह से Pappu Yadav ने भगवा रंग का जो कुर्ता है वो पहन लिया है और इसके साथ ही पीले रंग का गमछा ले लिया है और भोलेनाथ की भक्ति में मस्त मगन होकर के उन्होंने गाना गाया। तो वहीं दूसरे वीडियो में भी आप देख सकते हैं कि किस तरह से कांवड़िया लेकर Pappu Yadav बढ़ते चले जा रहे हैं और इसके साथ ही उन्होंने बोल बम बोल बम के नारे भी लगाया है। आपको बता दें कि ये वीडियोस पूरी तरह से सुर्खियों में छाए हुए हैं Pappu Yadav के, और लगातार इन वीडियोस के सामने आने के बाद Pappu Yadav के जो चर्चे हैं वो तेज हो गए हैं। लगातार इन वीडियोस पर कमेंट्स भी भर भर के सामने आ रहे हैं। आपको बता दें कि ये पहली दफा नहीं है जब Pappu Yadav किसी पर्व त्योहार को लेकर के काफी उत्साहित दिखे हैं, बल्कि इससे पहले आपको बता दें कि मुस्लिम समुदाय के लोगों के लिए जो मुहर्रम का पर्व आया था उस दौरान भी Pappu Yadav जमकर पर्व में हिस्सा लेते हुए देखे गए थे। जी हाँ, हमने अपने चैनल के माध्यम से कई वीडियोस को आपके साथ साझा किया था, जिसमें देखा जा रहा था कि कभी वे लाठी खेल खेलते हुए देखे गए तो कभी ढोल नगाड़े भी बजाते हुए देखे गए हैं। तो ऐसे में अब जब बोल बम की शुरुआत हो गई है, अब जब सावन का महीना आ गया है, पावन महीना आ गया है, तो ऐसे में अब भोलेनाथ की भक्ति में लीन भी दिख रहे हैं Pappu Yadav. तो कुल मिलाकर देखा जाए तो Pappu Yadav लगातार पूर्णिया में जमे हुए हैं, टिके हुए हैं, बने हुए हैं और लगातार अपनी जनता के बीच दिख रहे हैं। साफ तौर पर देखा जा रहा है कि Pappu Yadav चाहे किसी भी तरह का मौका क्यों ना हो, चाहे शादी विवाह का मौका हो या फिर कहीं दुख का मौका हो, तो कहीं हर जगह Pappu Yadav जरूर ही शामिल हो जाते हैं। कई सारी तस्वीरों को भी हमने आपके साथ साझा किया है जिसमें साफ तौर पर देखा गया कि Pappu Yadav अपने लोकसभा क्षेत्र में पूरी तरह से तैनात हैं और लोगों से लगातार बातचीत कर रहे हैं, मुलाकात कर रहे हैं और समस्याएं से रूबरू भी हो रहे हैं। इससे पहले आपको बता दें कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिलने पर भी Pappu Yadav का रिएक्शन सामने आया था। तो ऐसे में आपको बता दें कि जब किसी भी तरह का बिहार से जुड़ा मुद्दा होता है तो उस मुद्दे को लेकर के भी बयानबाजी करने से Pappu Yadav नहीं चूकते हैं। तो ऐसे में अब जब सावन के महीने की शुरुआत हो गई है तो Pappu Yadav पूरी तरह से भोलेनाथ की भक्ति में लीन दिखे हैं। कभी वो गाना गाते हुए दिख रहे हैं तो कभी साफ तौर पर कांवड़िया लेकर चलते हुए भी दिख रहे हैं। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।